Hello friends, welcome back to my channel. This is Saswati and I hope you all are doing very well. तो आज जो व्यू आप देख रहे हैं वो यूके का नहीं है। ज़्यादातर यूके के लोग अपना वेकेशन बिताने के लिए स्पेन जाते हैं। यूके से स्पेन का जो डिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, तो इसीलिए लोग स्पेन जाते हैं घूमने के लिए। यहाँ पे समर जो है, बच्चों की छुट्टी हो जाती है एक महीने की, तो तभी स्पेन जाते हैं। तो आपको क्या लग रहा है, मैं कहाँ हूँ, स्पेन में हूँ या यूके में हूँ? नहीं नहीं, मैं स्पेन में नहीं हूँ, मैं यूके में ही हूँ। मेरी फ्रेंड गई है स्पेन और वहाँ से मुझे वो कुछ वीडियो भेज रही थी, फ़ोटोज़ भेज रही थी, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। और जब भी मुझे कुछ अच्छा लगता है ना, तो मैं दिल से बोल रही हूँ, मुझे बस आप लोगों की याद आती है। आप में से ज़्यादातर लोगों को व्यू बहुत अच्छा लगता है यूके का, तो मैं सोची कि जब यूके का व्यू आपको इतना अच्छा लगता है तो जिस व्यू के लिए ही जाना जाता है स्पेन, तो स्पेन का व्यू कितना अच्छा लगेगा। तो तुरंत मैं झटपट से बिना एक सेकंड देर किए उसे मैसेज की कि मेरे लिए बहुत अच्छे अच्छे स्पेन के कुछ व्यूज़ मुझे दो। मेरे YouTube फैमिली में जो मेरे भाई बहन हैं, मेरे जो फ्रेंड्स हैं और जो बड़े बुज़ुर्ग हैं, उन सभी को व्यू बहुत अच्छा लगता है, तो मैं उन्हें दिखाऊंगी। तो फिर उसे, वो मेरी बचपन की फ्रेंड है, स्कूल की फ्रेंड है, उसे मैं स्पेश-, स्पेशल thanks बोलना चाहूँगी कि उसने मुझे भेजा, जिसलिए मैं आप लोगों को दिखा पा रही हूँ। तो ये देखिए, ये बिल्कुल ब्लू ब्लू बिल्कुल पानी, और उसमें ये देखिए उसके जो, जो होटल में वो थी उसके छत पे वो गई थी और वहीं से वो उसने ये रिकॉर्ड किया। यहाँ का पानी बहुत फेमस है, जब आप ब्लू पानी देखिए तो समझ जाइए कि आप स्पेन में हैं। और ये हमारी प्यारी सी क्यूट सी बेटी जिया, आप सभी इसे आशीर्वाद दीजिए बहुत कि ये ज़िंदगी में हमेशा खुश रहे और बहुत तरक्की करे। तो इसके साथ ही उसके होटल के ऊपर से नीचे का व्यू आप लोग थोड़ी देर एंजॉय कीजिए। आशा करती हूँ आप लोगों को व्यू अच्छा लगा होगा और थोड़ा देर आप लोगों को मैं स्पेन भी घुमा ली होगी। तो अब मैं ये साग जो लाई थी, ये साग हम इंडिया में तो कभी नहीं देखे हैं, मैं नहीं देखी हूँ एटलीस्ट, तो ये यहाँ मिल रहा था और ये मैं ना कभी बनाई नहीं, मैं पहले जब खरीदी थी उसी दिन आपको बताई थी, तो ये रिकॉर्डिंग पहले का है। तो मैं आज सोची मैं इसी को बनाती हूँ। और देखिए इसके अंदर मैं सोच रही थी कुछ हो कुछ हो, लेकिन कुछ भी नहीं था, बस साग के अंदर साग, साग के अंदर साग, ऐसे एक एक रैप खोलिए तो अंदर साग साग ऐसे ही था। तो मैं सोची इसका क्या करूँ, फिर इसे मैं काटना शुरू की, बिल्कुल छोटा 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 मैं इसे काट ली। और इसमें मैं देने वाली हूँ प्याज, लहसुन और अदरक और टमाटर के साथ मैं ये बनाने वाली हूँ। टमाटर को मैं आगे स्किप भी कर सकती हूँ, मैं अभी तो सोची थी कि मैं इतना ही बनाऊँगी, इतना ही दूँगी कि अगर इसका टेस्ट कैसा भी होगा अच्छा ही लगेगा।
तो इसे मैं बिल्कुल पतला पतला छोटा छोटा काट ली और इसे देखिए इस तरह से आपको काटना है। और इसका जो डंठल है ना वो थोड़ा मोटा था, तो इसीलिए उसको आप या तो उसको हटा भी सकते हैं, आपको मन करे तो आप उस डंठल को स्किप कर सकते हैं अपने रेसिपी में, और नहीं तो आप उसे भी पतला पतला बिल्कुल काट के और डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ अदरक, इतने सारे लहसुन, इतना सा प्याज, बस ज़्यादा नहीं लूँगी। और ये तो साग है ही, तो ये है बन गया था मेरा साग। बिल्कुल मैं उसके साथ ही छौंकी और बना दी। तो मैं बीच का जो था ना वो मैं रिकॉर्ड की नहीं, और मुझे लग रहा था कि रिकॉर्ड हो रहा है, इसलिए साग का पूरा मुझे नहीं हुआ। I am so sorry. मेरा एक साग बचा हुआ है, जिस दिन बनाऊंगी मैं पूरा रिकॉर्ड करूँगी। ये बनाई हूँ आलू दम, आलू का भुजिया, एक मिक्स वेज हल्का हल्का सैलो फ्राई करके, और दाल। तो इतना ही मैं आज का खाना बनाई थी जो आप लोगों के साथ में शेयर की। यहाँ पे मिक्सी में बट रहा, पीस रहा है मेरा ये स्प्राउट्स। क्यों आपको पता है मैं आज स्प्राउट्स क्यों पीस रही हूँ? क्योंकि जब ये स्प्राउट मैं बनाती हूँ ना तो मेरे हस्बैंड और मेरा बेटा एक दो दिन तो मन से खा लेते हैं, बोलते हैं बहुत प्रोटीन चाहिए, प्रोटीन चाहिए, उसके बाद वो मुंह बनाते हैं। तो आज मैं उसे पीस दी और इसके साथ देखिए कुछ इस तरह का कंसिस्टेंसी था मेरे स्प्राउट का। और ये पीसने के साथ ही मैं और एक चीज़ पीसी, क्या है वो? वो है राइस। हाँ, आज मैं बनाने वाली हूँ स्प्राउट को पीस के पेस्ट बना के और चावल को पीस के डोसा। तो मैं इस तरह से उन लोगों को डोसा दूंगी तो उनको टेस्ट भी नहीं पता चलेगा और आराम से वो खा लेंगे। स्प्राउट तो बहुत अच्छा था। और देखिए मेरा डोसा का भी बैटर तैयार हो गया। और कुछ कंसिस्टेंसी इस तरह का आप रखिए कि वो ना लिक्विड हो ना मोटा हो। मतलब अगर आप इडली बना रहे हैं तो थोड़ा थिकनेस होना ज़रूरी है, लेकिन अगर आप डोसा बना रहे हैं तो वो बिल्कुल पतला होना चाहिए। और क्योंकि ये ना सिर्फ उड़द दाल का, चना दाल का नहीं था, स्प्राउट का था, तो थोड़ा सा तो उस तरह का डोसा वाला बैटर नहीं बन रहा था, इसका मतलब जो परफेक्ट एकदम कंसिस्टेंसी वो नहीं था। लेकिन डोसा बना बहुत बहुत टेस्टी था। मतलब आरुष बोल इतना मतलब नॉर्मल डोसा जितना नहीं खाता है उससे ज़्यादा ये लोग खा गए, इतना अच्छा। इसमें थोड़ा सा मैं सॉल्ट डाली थी और कुछ भी नहीं डाली थी। अब मैं इसको ढक के कुछ देर के लिए रख दूँगी और फिर उसके बाद मैं थोड़ा तीन चार घंटे बाद उसे मैं इस तरह से डोसा बनाई। देखिए कोई बोल नहीं सकता है कि ये डोसा स्प्राउट में वो सारे दाल को फुला के, जो ग्रीन स्प्राउट होता है वो, फिर आपका मसूर का दाल और जो भी था मेरे पास सारे दाल को फुला के मैं स्प्राउट बनाई थी और उन सभी से मैं ये डोसा बनाई। तो ये बहुत अच्छा बना था और इसके साथ एक चटनी बनाई थी और बस मैं यही सर्व की और सांभर नहीं बनाई थी। तो मैं थोड़ा इस तरह का लाल लाल हो जाता है ना तो अनिल को या आरुष को पसंद होता है, ये लोग वाइट वाइट नहीं पसंद करते हैं, तो इसी तरह का क्रिस्पी वो लोग को पसंद है।
तो मैं दोनों को इस तरह देखिए इसका ऑलरेडी खाना हो गया था, पर मुझे लगा था कि ये लोग ज़्यादा नहीं खाएंगे, पर वो खा रहे थे। तो मुझे बहुत खुशी हुआ कि चलो मैं एक ये रेसिपी उन्हें पसंद आया और मैं पहली बार ट्राई की और इन्हें बहुत अच्छा लगा। तो इस तरह से मैं बनाई। अब नेक्स्ट डे मॉर्निंग है, नहा धोआ के मैं पूजा कर ली हूँ और बैटर मेरा बचा हुआ था, सुबह और अच्छा फ्लफ़ी हो गया था और बहुत अच्छा सा हो गया था। तो मैं इसमें उन लोगों के लिए उत्तपम बना रही हूँ, क्योंकि दोनों टाइम मैं डोसा दूंगी ना तो वो लोग खाएंगे नहीं। तो इसीलिए मैं उत्तपम में क्या की कि जितना वेजिटेबल्स हो सकता है ऐड कर दी, ऑनियन, कैरेट, बीन्स, सब चीज़ को हल्का स्टीम करके उसमें डाल दी थी और इस तरह से मैं थोड़ा मोटा मोटा और बड़ा बड़ा उत्तपम बना के उन्हें दे दी। अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए ढक दूंगी और सेम जो उत्तपम का प्रोसेस होता है बनाने का, सेम वही मैं आ, उसी तरीके से बना रही हूँ, उसी प्रोसेस को फॉलो कर रही हूँ। इसी तरह से आप उड़द दाल और या चना दाल, उड़द दाल और चावल को भिगो के उसे पीस लीजिए और फिर उसके हल्का सा सॉल्ट डाल के और उसको रात भर भिगो दीजिए। सुबह में जब वो बहुत अच्छा सा फपा जाएगा, एकदम ऊपर तक आ जाएगा ना, तो उसे इस तरह से आप डालिए और ढक दीजिए। और इसमें जितना आप वेजिटेबल्स डाल सकते हैं उतना वेजिटेबल डालिए, लेकिन हाँ जो आपके बच्चों को या घर में पसंद हो। मेरे घर में जो जो पसंद है मैं वो हर चीज़ डालती हूँ, अनियन डालती हूँ, टोमेटो डालती हूँ। और यहाँ देखिए आरुष क्या कर रहा है। आरुष को ना मैं बोली सारा दिन तुम गैजेट में पड़े रहते हो, कोई काम नहीं करते हो ना, उल्टा सीधा दिन भर छुट्टी तो तुम ऐसे ही बिता लोगे, कुछ क्रिएटिव करो जो अच्छा भी लगे। तो वो एकदम जोश में आ गया और यहाँ पे वो बनाने लगा कुछ, मुझे नहीं पता वो क्या बना रहा है, पर अपना वो कार्डबोर्ड सब ले आया था स्कूल से ही। जब वो आप लोगों को शायद याद होगा मैं दिखाई थी, केदारनाथ मंदिर बनाए थे अनिल, बहुत अच्छा बना था वो। रिटर्न वो तो स्कूल से नहीं लाया, लेकिन ये बना रहा था। और अभी मुझे बोल रहा है मॉम इसमें मुझे देखो कैसे होगा, तो मैं वही उसका देख रही थी। बच्चों को ना सपोर्ट की बहुत ज़रूरत होती है, वो कुछ भी करे आप उसको देखिए, उसको बोलिए, उसके साथ बैठिए। आपको, आप कितना भी बिज़ी हो, कितना भी बिज़ी हो, लेकिन बच्चों के लिए थोड़ा सा टाइम निकालिए, उसको अप्रिशिएट कीजिए कि हाँ भाई ये अच्छा है। अगर अच्छा नहीं है तो उसे अच्छा बोल के किस तरह से नहीं बोलना है, वो तुमने मेहनत तो बहुत अच्छा किया, बना भी बहुत अच्छा है, बस ये थोड़ा सा जगह अगर अच्छा बन जाता ना तो बहुत अच्छा होता। ऐसे बोलने से ना वो चिड़चिड़ाते नहीं हैं। आप अगर डायरेक्ट बोल देंगे देखो अच्छा नहीं हुआ, ऐसा हो गया, तो बच्चे चिड़चिड़ा जाते हैं। और देखिए ये भी देखना होगा कि पूरा महीना वो घर में है, तो ऐसा तो नहीं होगा ना कोई सतयुग का बच्चा है, ऐसा तो नहीं होगा, वो तो पूरा दिन क्या करेगा बच्चा। तो उसको थोड़ा सा तो अप्रिशिएशन का ज़रूरत होता है बच्चों को। आप अप्रिशिएट कीजिए, बच्चों के साथ समय बिताए तो बच्चा कभी बिगड़ता नहीं है। यहाँ पे मैं इसे पलट दूँगी और देखिए कितना अच्छा बना था ये। तो मैं जल्दी जल्दी से इन लोगों को नाश्ता दे दूँ। तो मेरा ना किचन देख रहे हैं किस तरह से फैला हुआ है, और इस तरह फैला रहता है तो मुझे बहुत चिड़चिड़ाहट होती है। तो यहाँ अब मैं फिर आरुष के पास जाऊँगी।
तो यहाँ मैं आरुष को ना पहले खाना दे दूँगी, क्योंकि वो सुबह उठा है और उठ के वो बोला कि मुझे खाना दो। मैं बोली कि खाना तो नहीं दूँगी, मैं नहा के पूजा करके ही खाना दूँगी। तो इसीलिए वो तब से बैठा हुआ है, तो अब मैं उसको पहले दे दूँगी खाना। मेरा पूजा हो गया तो मैं सबसे पहले आके उसी का बनाना स्टार्ट की और उसके बाद मैं आरुष अनिल को दूँगी, मेरे हस्बैंड को। तो यहाँ मैं आरुष को दूँगी। उस प्लेट को ले आई ना तो वो धुला हुआ नहीं था, तो इसीलिए मैं धोने के लिए उधर चली गई थी। तो वैसे तो धो के ही रखती हूँ मैं, आ, मतलब पोंछते रहती हूँ, लेकिन फिर भी आप जितना बार कोई चीज़ देना तो मुझे ये डर लगता है कि रात भर पता नहीं कोई कीड़ा चल गया है, क्या हुआ है, तो मैं दोबारा से धो लेती हूँ हर चीज़ को। ये मेरी आदत है, मतलब एकदम धोना ही है। तो यहाँ मैं दूसरा वाला लगा दूँगी, डाल दूँगी। और मेरे पास ना छोटा वाला वो चम्मच है जिससे मैं डालती हूँ, तो क्वांटिटी बिल्कुल सही होता है। तो यहाँ मैं चटनी डाल दूँगी। और ये चटनी ना देखिए, ये चटनी बहुत अच्छा था। ये धनिया पत्ता और पुदीना पत्ता, कच्चा आम, टमाटर डाल के की थी मैं, बहुत टेस्टी था, दोनों को बहुत अच्छा लगा। और एक मैं हरा मिर्च डाली थी क्योंकि मेरे हस्बैंड और बेटा दोनों ही तीखा नहीं खाते हैं, और ये चटनी का रस अगर उसमें चल जाता ना तो आरुष नहीं खाता, उसको है कि मुझे कटोरी में दो, और मैं अभी कटोरी इतना ध्यान नहीं दी और मैं प्लेट में दे दी। वो चटनी हमेशा छोटा कटोरी में लेता है। तो ये सब चीज़ें होती हैं घर की छोटी छोटी बातें जो हम ही बस जानते हैं, कोई और नहीं जानता है। तो मैं इसे खाना दे दी और मैं बोल रही हूँ खाओ, तो वो अपना किए जा रहा है। तो मैं उसे बोल रही थी कि खा लो आरुष थोड़ा सा, तो वो दिखा रहा है कि मॉम ये वाला कैसे करूँ, ये सेट नहीं हो रहा है। तो इस तरह वो मुझे हर चीज़ अपना बताता है, हर चीज़ दिखाता है। तो मैं भी एक फ्रेंड के जैसा ही उसे ट्रीट करती हूँ। जब डांटना होता है तो डांट भी देती हूँ। तो यहाँ मैं उसे बता रही हूँ कि क्या दिक्कत आ गया है जिसके कारण वो खड़ा नहीं हो रहा है या फिर स्टैंड नहीं हो पा रहा है, तो ये जगह को ठीक करना है, तो वो उस जगह को ठीक करेगा। तो अगर आप बच्चे को अच्छे से समझाएंगे ना तो बच्चा क्या होता है, वैसे तो बच्चे आजकल के बच्चे ऐसा नहीं है कि चिड़चिड़ नहीं करेंगे, फ़ोन नहीं लेंगे या फिर गैजेट नहीं लेंगे, वो तो करेंगे ही करेंगे, हंड्रेड परसेंट है। लेकिन आपको उसमें भी थोड़ा बहुत आपको पेशेंस भी रखना होगा, हमेशा गुस्सा चिड़चिड़ नहीं कर सकते हैं आप। तो ये यहाँ पे इसका जो बनाया था वो खड़ा हो गया। मैं उसे बताई कि इस तरह ये ये चीज़ें करो तो ये बिल्कुल खड़ा हो जाएगा, स्टैंड कर लेगा। तो ये क्या बना रहा था, ये बहुत अच्छा कुछ बनाया, क्या बनाया वो मैं आपको दिखाऊंगी। जैसे अगर अभी बना दिया तो मैं अभी बना दूँ, दिखा दूँगी, नहीं तो नेक्स्ट ब्लॉग में मैं दिखाऊंगी, लेकिन बहुत अच्छा बना था। तो चलिए, तो इसके साथ ही उसका बाल पता नहीं इतना खड़ा खड़ा क्यों हो गया है, एकदम सो के उठता है ना, अजीब सा हो जाता है बाल उसका। ओप्स, चटनी लोगे?
दे दो।
और कैसा बना है?
बहुत अच्छा।
सच में?
ललाट चत्वरज्वलद्धनञ्जयस्फुलिङ्गभानि पीतपञ्चसायकं नमन्निलिम्पनायकं सुधामयूखलेखया विराजमान शेखरं महाकपालि संपदे शिरोजटालमथुन।
तो ये है नेक्स्ट डे का ब्लॉग, जब आरुष पूजा कर रहा है और जैसे बच्चे आपको देखते हैं ना तो बच्चे खुद ही वो सीख लेते हैं। मैं आरुष को कभी भी फोर्स नहीं करती हूँ पूजा करने के लिए, मंत्र पाठ करने के लिए, लेकिन बचपन से ही जैसे वो कुछ दस ग्यारह महीने का था तब से वो मेरे साथ पूजा करता है और सुबह से उसे पूजा करने का आदत है। अभी वो रेगुलर नहीं करता है, लेकिन हाँ जिस दिन उसका मन करता है वो नहा के पूरा पूजा उसी तरह से करता है जिस तरह मैं करती हूँ। वन बाय वन उसे लगेगा कि मैं ही पूजा कर रही हूँ। उसका पूजा का हर एक चीज़ ऐसा है जैसे मैं पाठ करती हूँ, जिस जिस भगवान को एक के बाद एक पूजा करना चाहिए वो सारी चीज़ें वो करता है। यहाँ मैं नीचे गई थी, कुछ काम था, तो फिर मैं आई और इन लोगों के लिए आटा गूँथ रही हूँ। दूसरे दिन आरुष पूजा कर लिया था तो मुझे उतना हड़बड़ी नहीं था, तो मैं यहाँ पे आरुष के लिए खाना बनाऊँगी थोड़ा सा, क्योंकि वो पूजा कर रहा है तो तब तक मेरा खाना बन जाएगा। तो उसके बाद मैं भी नहा के पूजा करने के लिए चली जाऊंगी। यहाँ आरुष मुझे बोला, बोलता है कि मैं पूजा करता हूँ तो तुम्हें पूजा करने की क्या ज़रूरत है, तो तुम तो जस्ट नहा के हाथ जोड़ लो, बस हो जाएगा। क्योंकि मैं आरुष को कई बार ऐसा बोलती हूँ ना कि मैं पूजा करती हूँ तो तुम लोग को डेली करने का ज़रूरत नहीं है, जब भी नहाओ हाथ जोड़ लो। <laughs> तो ये मैं आरुष को बोल रही थी कि नहीं, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि तुम लोग, मेरा आदत अगर छूट गया तो और तुम लोग नहीं करे पूजा तो मैं फिर आलस लगेगा, फिर मुझे आदत छूट जाएगा, तो फिर मैं पूजा रेगुलर नहीं कर पाऊँगी। इसीलिए तुम लोग पूजा करो ना करो, मैं नहीं छोड़ सकती। तो यहाँ घी वाला रोटी और बिल्कुल सात्विक सिंपल आलू गाजर पत्ता गोभी का सब्जी बनाई हूँ। ठीक है, और कुछ चाहिए?
और लगे
वो तो नहीं, और कुछ चाहिए इसके अलावा? अचार प्याज?
अचार अचार दे दो।
ठीक। तो आरुष अचार मांग रहा था और मैं आ, ना उन लोगों को ऐसे आदत डाल दी हूँ अचार का कि पहले वो नहीं खाते थे, पर अब तो ऐसा हो गया है कि उन्हें चाहिए ही चाहिए अचार, खूब अचार खाते हैं अब तो वो। तो इसके साथ ही मैं उन सभी अपने फ्रेंड्स का नाम लेना चाहूँगी जो लास्ट मतलब कल परसों में मुझे कमेंट किए थे, क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया था कि उन सब का नाम मैं नेक्स्ट ब्लॉग में लूँगी। तो उनमें है Sharmila Das, stylish Henna Mehndi art, Varun Srivastava, Meenakshi Malaiya, Anjali official, Beenu RV, Encho, DS beauty queen, gaming zone, Mindscape, Sadhana three nine four, Prithika Nazila, Zahid and Pooja Shiny ji. आप सभी को बहुत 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 thanks, दिल से thanks. और जो लोग मुझे कमेंट नहीं कर पाए लेकिन मुझे देखे और जो मेरे तरक्की, मेरे मोटिवेशन के कारण है, वो हैं आप सभी। एक एक सेकंड भी मुझे कोई दिया है, मतलब एक मिनट के लिए भी कोई मुझे दिया है, तो उन सभी को मैं thanks बोलना चाहूँगी। और आप सभी के कारण मैं मोटिवेट रहती हूँ और मुझे नेक्स्ट डे एक और ब्लॉग बनाने का एनर्जी आपके ये कमेंट और आपका एक व्यू से मिलता है। जैसे कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि मेरा यहाँ यूके में अपना देश, अपनी मिट्टी और अपने लोगों से दूर रह के, हाँ, जो अकेलापन है वो आपका एक एक कमेंट, एक एक लाइक पूरा करता है, मतलब दूर कर देता है मुझे। बिल्कुल जब से मैं आप लोगों से जुड़ी हूँ, आप लोगों के लिए सोचते रहती हूँ कि क्या आप लोगों को अच्छा लगेगा, और उसके बदले जब मैं पूरा मेहनत करती हूँ, पूरे दिन रात करके मेहनत करती हूँ, बहुत रात तक जगती हूँ और मेरा काम पूरा नहीं होता है, तो फिर मैं सुबह उठना भी पड़ता है और काम करना पड़ता है। लेकिन उसके बदले जब आपका कमेंट आता है और लाइक आता है ना, तो चुटकियों में सारे थकान गायब हो जाते हैं।
तुम अभी चाय तो नहीं पियोगे? अभी पियोगे रोटी के साथ?
अभी
अच्छा, तुम्हारा चढ़ाई हूँ ना, हो जाए। सब्जी कैसा बना है?
बहुत टेस्टी है।
सादा एकदम सात्विक।
मैं जानती हूँ आप में से कईयों को मेरा लाइफस्टाइल बहुत सिंपल लगता होगा, बहुत साधारण सा, बोरिंग सा लगता होगा, लेकिन मुझ मैंने ना इस लाइफस्टाइल को ना पकड़ के रखा है, संजो के रखा है, ये लाइफस्टाइल को मेंटेन रखा है। जब मेरी शादी हुई थी तब से लेकर के अभी तक मैं एक ही लाइफस्टाइल को कैरी कर रही हूँ, मतलब संजो के रखा है और उसी को चला रही हूँ। अपने बेटे में भी मैं वही सारे संस्कार दी और मैं उसे सिखाई कि जितना साधारण रह सको, जितना साधारण अपना लाइफस्टाइल बना सको उतना बनाना। और ये क्योंकि मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से हूँ तो मैं जानती हूँ कि इसमें कितना खुशियाँ हैं, तो कितना सुकून है, कितना शांति है, कोई दिखावा नहीं, कुछ नहीं।
तो बस यही है मेरा लाइफस्टाइल। किसी को अच्छा लगे तो अच्छा, किसी को बुरा लगे तो बुरा। तो इसके साथ ही आज का ब्लॉग मैं यही एंड करती हूँ। आशा करती हूँ आप लोगों को ब्लॉग अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और हाँ, एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट ज़रूर से कर दे। अगर अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए। फिर मिलते हैं एक नए ब्लॉग में प्यारे प्यारे कुछ अच्छे अच्छे पलों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, खुश रहिए, मस्त रहिए।